Hello friends, welcome back to the channel. मैं खुशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप देख सकते हो ये मेरी बॉटल्स पे लगाया हुआ है, आप देखो। और आज मैं और एक बॉटल पे इसको लगाऊंगी, तो इसी की वीडियो आपके साथ शेयर करनी थी फ्रेंड्स। अगर चैनल पे न्यू है तो इस तरीके की वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, अभी क्योंकि अभी जो सीज़न है सभी cuttings को ग्रो करने की अच्छी सीज़न है, अच्छी समय है, तो हम सभी बहुत सारे प्लांट ग्रो कर रहे हैं और बहुत सारी cuttings की वीडियो हम डाल रहे हैं। तो क्यों ना अभी हम इसको भी डाल लगा दें। और ये क्योंकि इसकी फ़ायदे आपको पता है, इस, इसकी हेल्दी बेनिफिट्स आपको पता है, बहुत अच्छी होती है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। तो इसकी, इसको हम खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हम अपनी हेल्थ इशू में भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी एक हर्ब है ये। तो फ्रेंड्स, इसको आज मैं आपको ग्रो करना बताऊंगी। बहुत ही सिंपल है। अगर आपके पास जगह की कमी है, आपके पास मिट्टी नहीं है, फिर भी आप ग्रो करना चाहते हो पुदीने को, तो बहुत ही आसानी से आप ग्रो कर सकते हो। कुछ भी नहीं चाहिए। देखो, मैंने इसको इस तरीके की एक बॉटल पे ग्रो किया हुआ है। तो इसके लिए मैं आज इसको और एक बॉटल पे लगाऊंगी, तो सोचा आपके साथ भी ये वीडियो मैं शेयर कर लूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने एक यूजलेस बॉटल मैंने ले लिया है, जो कि मैं फेंकने वाली थी, मैंने इसको नहीं फेंका। तो इसको आप देख सकते हो, छोटे छोटे होल्स मैंने पूरी बॉटल्स पे छोटे छोटे होल्स कर दिए और नीचे से भी मैंने होल कर दिए। तो इसको लगाने के लिए जो मिट्टी, इसको आप हैंग भी कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो यहाँ से दो रस्सी टांग के आप इसको हैंग कर सकते हो, या फिर कोई भी तार से आप इसको हैंग कर सकते हो। तो मैं इसको हैंग अभी नहीं करूँगी क्योंकि हैंग करने के लिए मेरे पास अभी जगह नहीं है, तो मैं इसको ऐसे ही रख दूंगी जैसे कि इस इसको मैंने रखा है। तो इसको ग्रो करने के लिए जो मिट्टी मुझे चाहिए, मैंने जो मिट्टी इसके लिए मैं मैंने रेडी की है फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हो ये gardening soil है, फोर्टी परसेंट gardening soil है, फोर्टी परसेंट मैंने गोबर खाद, थोड़ी सी कोकोपीट मिला के और थोड़ी सी लीफ कंपोस्ट मिला के मैंने इसको बना लिया। इसके पास इसके साथ थोड़ी सी कोकोपीट इसलिए मिलाई कि ये जो पुदीना है फ्रेंड्स, ये अगर बहुत इसको पानी कम मिले तो ये प्लांट ख़राब हो जाती है, ज़्यादा पानी मिलने से भी ये प्लांट ख़राब हो जाती है। तो हमें क्या करना है, मिट्टी में मॉइस्ट जो जो मॉइस्चर है वो बने रहे, इसके लिए हमें इस तरीके की मिट्टी ही हमें चाहिए। बहुत ज़्यादा खाद भी नहीं चाहिए, लेकिन मैंने इस तरीके की मिट्टी ही बनाई है। Forty percent gardening soil, forty percent मैंने जो काउडंग है गोबर खाद उसको लिया है, बाकी थोड़ी सी मैंने इस पर लीफ कॉम्पोस्ट लिया है और थोड़ी सी कोकोपीट मिला के मैंने एक अच्छी मिट्टी बना ली है। ठीक है, तो इस पर ही मैं ग्रो करूँगी। तो पहले मैं इसको फिल करती हूँ। ठीक है, पूरी तरीके से मैं इसको फिल कर देती हूँ। तो आप भी इस तरीके से पुदीना लगा सकते हो। फ्रेंड्स, मैंने इस पर मिट्टी देखो, मिट्टी पूरा ही मैंने भर लिया है और ये जो पुदीना मैंने ग्रो किया है इससे ही मैं कुछ cuttings ले लूँगी। पुदीने में क्या होता है फ्रेंड्स, आपको पहले बता देती हूँ। पुदीना क्या होता है, बहुत जल्दी ख़राब होने के कारण होती है बहुत ज़्यादा तेज़ धूप, थोड़ी सी ड्राइनेस या फिर बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग से ये ख़राब होती है। और फिर और एक इंपॉर्टेंट कारण है, आपकी जो प्लांट, जो प्लांट की जो पत्तियां हैं वो जब मैच्योर्ड हो जाती है तो इसकी पत्तियां अगर आप ना तोड़ोगे तो आपकी प्लांट धीरे धीरे ड्राई होने लगती है। और इसकी जो लीव्स पे और एक प्रॉब्लम होती है, इसकी लीव्स देखो इस तरीके से इस तरीके से हो जाती है, सिकुड़ जाती है। तो इसके लिए आपको हमेशा ही लगभग छः सात दिन बाद बाद ही आपको इसको हार्वेस्ट करना चाहिए। हार्वेस्ट करने से क्या होता है, न्यू जो स्टेम है वो निकलेगी और आपकी प्लांट बहुत जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो मैं इससे ही कुछ cuttings ले लेती हूँ फ्रेंड्स, देखो। और बहुत ही इजी है, आपको सिर्फ चेक कर करके थोड़ी थोड़ी पानी आपको देना है। आप चाहो तो नीचे की जो लीव्स है उसको आप इस तरीके से हटा के आप लगा सकते हो। जो पत्तियां मैं हटाऊंगी उसकी चटनी बना लूँगी। तो इस तरीके से आप देखो, सिर्फ आपको दबा देना है। तो फ्रेंड्स देखो, मैंने सभी cuttings को इस तरीके से लगा दिया है और कुछ बाकी है वो भी लगा दूंगी। अभी अंधेरा हो रहा था तो इसलिए वीडियो को यही ख़त्म कर देती हूँ फ्रेंड्स। तो इसको लगाने के बाद आप अच्छे से इस पर वाटरिंग कर दो। वाटरिंग आप दो दो टाइम ही करो, ध्यान से करो क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो पहले जब वाटरिंग करोगे पूरी इस तरीके से वाटरिंग करो ताकि इस पर पूरी मिट्टी पानी से भीगी रहे, ठीक है। और आप चेक कर करके इस पर पानी दो, दो तीन दिन के लिए आप इसको शेडी में छोड़ दो ताकि इस पे रूट आ जाए। उसके बाद आप इसको धूप में ले जाना। धूप में भी बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में आपको नहीं रखना है इसको। जहाँ थोड़ी सी शेड होती है वहाँ आप इसको रखो तो अच्छे से ग्रो होती है। आप देखो मेरी ये प्लांट बहुत अच्छी और हेल्दी चल रही है और इससे बहुत सारी पत्तियाँ मैं निकाल भी चुकी हूँ और बहुत ही अच्छी खुशबू है फ्रेंड्स। तो आप इस तरीके से पुदीने को ग्रो कर सकते हो। कोई भी फर्टिलाइज करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप चाहो तो थोड़ी सी खली का पानी आप दे सकते हो, नहीं तो जो मिट्टी मैंने बनाई है इस तरीके की मिट्टी अगर आप बनाते हो तो आप इसको सिर्फ पानी दो तो ही काम चलेगा। और बीच बीच में आप थोड़ी सी लिक्विड पंद्रह बीस दिन में एक बार थोड़ी सी खली का पानी या फिर कोई भी पील की जो भी फल की छिलके होते हैं उसको भिगो के थोड़ा सा पानी आप दे सकते हो। तो इस पर कोई भी प्लांट भी बहुत हेल्दी रहेगी और अच्छी चलेगी और बहुत आपकी प्लांट बहुत हेल्दी भी होगी। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यही ख़त्म करती हूँ। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छी रहिए, खुश रहिए और चारों तरफ ग्रीन बनाइए। Thank you.